नमस्कार विद्यार्थियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Gyanodaya Academy Hanumangarh junction के इस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। Class 10th की हिंदी का चैप्टर फर्स्ट सूरदास हम कंप्लीट कर चुके हैं। चारों पद्यांश की व्याख्या मैं आपको बहुत ही अच्छे और रोचक तरीके से समझा चुका हूँ मेरे वीडियो के ज़रिए। आज हम बात करना चाह रहे हैं फर्स्ट चैप्टर के सूरदास के अभ्यास प्रश्न की। जी हाँ बच्चों, इसके अभ्यास प्रश्न अब हम देख लेते हैं, शब्दार्थ भी हम देख चुके हैं। देखिए पाठ्य पुस्तक के प्रश्न की बात करें तो प्रश्न नंबर एक आपका क्या है? प्रश्न नंबर एक आपका है, गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग्य निहित है? यानी कि गोपियों ने उद्धव को भाग्यवान क्यों कहा है, क्या व्यंग्य कर रही है उस पर? देखिए गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में यह व्यंग्य छिपा हुआ है कि गोपियाँ दिखावे के रूप में उनकी प्रशंसा कर रही है, किंतु व्यंग्य रूप में यह कहना चाहती है कि तुम बड़े अभागे हो जो तुम प्रेम का अनुभव नहीं कर सके। यानी श्री कृष्ण के पास रहकर भी तुम उनके प्रेम का अनुभव नहीं कर सके तो तुम तो बड़े अभागे हो और न ही किसी को अपना सके, तुम प्रेम का आनंद ही नहीं जाना, तुमने प्रेम का आनंद ही नहीं जाना, इसलिए तुमसे बड़ा अभागा इस पृथ्वी पर कोई भी नहीं है जो श्री कृष्ण के पास रहकर भी उनका प्रेम नहीं पा सके। प्रश्न नंबर दो, उद्धव के व्यवहार की तुलना किस किस से की गई है? देखिए ये आपका महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि उद्धव के व्यवहार की तुलना किस किस से की गई है। देखिए उद्धव के व्यवहार की तुलना जल में रहने वाले कमल के पत्तों से की गई है और जल में पड़ी तेल की गगरी से की गई है, क्योंकि जल में रहकर जिस प्रकार कमल के पत्ते उससे प्रभावित नहीं होते, उसी प्रकार तेल की गगरी पानी में डुबोने पर भी उस पर जल की एक बूंद नहीं टिकती है। जैसे हम बोलते हैं ना चिकना घड़ा, तो ये कह रहा है कि वो चिकना हो जाती है गगरी और उस पर जल की एक बूंद भी नहीं टिकती है। उद्धव आप भी इन्हीं के समान हो जो श्री कृष्ण का साथ पाकर भी उनके प्रेम से प्रभावित नहीं हो सके हो, इसीलिए उद्धव के व्यवहार की तुलना कमल के पत्तों से, जल में पड़ी तेल की गगरी से की गई है। प्रश्न नंबर तीन, देखिए प्रश्न नंबर तीन हमारा क्या है? प्रश्न नंबर तीन हमारा है, गोपियों ने किन किन उदाहरणों के माध्यम से उद्धव को उल्हाने दिए हैं, यानी उद्धव को उल्हाना किस किस माध्यम से गोपियों ने दिया है। तो देखिए गोपियों ने निम्न उदाहरणों के माध्यम से उद्धव को उल्हाने दिए हैं। नंबर फर्स्ट, उन्होंने कहा कि उनकी प्रेम भावना की बात उनके मन में ही रह गई है, वे उसे न कृष्ण से कह पाई और न अन्य किसी से कहने में समर्थ हो सकी। जब श्री कृष्ण जी उद्धव जी को भेजते हैं तो माध्यम बनाकर, तब जो गोपियां हैं उनसे क्या कह रही है, देखिए नंबर दो, वे अब तक कृष्ण के आने की प्रतीक्षा में ही जीती रही कि श्री कृष्ण उनसे मिलने आएँगे, किंतु उन्होंने स्वयं न आकर तुम्हारे माध्यम से योग संदेश भिजवा दिया। कौन सा संदेश? योग संदेश भिजवा दिया। इससे उनकी विरह व्यथा और भी बढ़ गई है। इसकी उनकी मतलब गोपियों की विरह व्यथा और भी बढ़ गई है, क्योंकि वो उद्धव को उलाना क्या दे रहे हैं, देखिए उद्धव के माध्यम से कह रहे हैं कि कृष्ण जी के हम आने की प्रतीक्षा कर रही थी, लेकिन उन्होंने आपको भेज दिया। थर्ड है, वे कृष्ण से अपनी रक्षा की गुहार लगाना चाह रही थी। कृष्ण से अपनी रक्षा की गुहार लगाना चाह रही थी। उनमें प्रेम संदेश पाने की आकांक्षा हो रही है, परंतु वहीं से योग संदेश की धारा को आयो देखकर रही बची चाहना भी धरी रह गई। यानी रह बचा जो उनका सोचना था वो भी धरा का धरा रह गया है। श्री कृष्ण उनसे मिलने नहीं आए हैं। और चार नंबर है, वे कृष्ण से अपेक्षा करती थी कि जो श्री कृष्ण है वे उनके प्रेम की मर्यादा को रखेंगे, उनसे मिलने आएँगे, परंतु उन्होंने आपके यानी उद्धव जी के माध्यम से योग संदेश को भेजकर मर्यादा को ही तोड़ दिया है। प्रश्न नंबर चार, उद्धव द्वारा दिए गए योग के संदेश ने गोपियों की विराग्नि में घी का काम कैसे किया? यानी उद्धव ने जो गोपियों को योग संदेश दिया, उन्होंने उसमें उस योग संदेश ने विरह की अग्नि में जल रही गोपियों के लिए घी का काम कैसे किया? महत्वपूर्ण प्रश्न है। श्री कृष्ण के मथुरा जाने पर गोपियां यह सोचकर उनकी प्रतीक्षा कर रही थी कि देर सवेर श्री कृष्ण लौटकर उनसे मिलने अवश्य आएंगे या फिर वे अपना प्रेम संदेश अवश्य भिजवाएंगे। इसी आशा के बल पर वे अपनी प्रेम व्यथा को सह रही थी, लेकिन जब प्रेम संदेश के साथ स्थान पर उनके पास योग संदेश पहुंच जाता है तो निश्चित ही उनकी जो विरह व्यथा की ज्वाला है वो तीव्र भड़क जाती है और उद्धव के योग संदेश ने उनकी विरह अग्नि में घी का काम डालने का काम किया। प्रश्न नंबर पाँच, मर्यादा न लही के माध्यम से कौन सी मर्यादा न रहने की बात गोपियां कह रही है? मर्यादा न लही के माध्यम से प्रेम की मर्यादा निभाने की बात की जा रही है। प्रेम की यही मर्यादा है कि प्रेमी और प्रेमिका दोनों ही अपनी अपनी ओर से प्रेम को निभाएं और प्रेम की सच्ची भावना को समझें, क्योंकि जो प्रेम है तो दोनों ओर से पलता है। लेकिन श्री कृष्ण ने प्रेम निभाने की जगह गोपियों के लिए कौन सा संदेश भेज दिया? योग संदेश भेज दिया, जो एक छलावा था। उसी छलावे को गोपियों ने मर्यादा का उल्लंघन कहा है कि श्री कृष्ण ने अपनी मर्यादा का उल्लंघन किया है, वो उन्हें हमसे मिलने के लिए आना चाहिए था या कोई प्रेम संदेश भेजना चाहिए था। प्रश्न नंबर छः, कृष्ण के प्रति अनन्य प्रेम को गोपियों ने किस प्रकार व्यक्त किया है? यानी उन्होंने अपने कृष्ण के प्रति अपने प्रेम को किस प्रकार दर्शाया है? देखिए, गोपियों ने कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को निम्न युक्तियों के माध्यम से दर्शाया है। नंबर वन, उन्होंने स्वयं को कृष्ण रूपी गुड़ में चिपटी हुई चींटियां कहा है। जी हाँ, गोपियां ने क्या कहा है, जैसे गुड़ पे चींटियां लिपट जाती है, वैसे कृष्ण हमारे लिए गुड़ के समान है और हम चींटियां हैं।
वे अपने आप को हारिल पक्षी के समान मानती हैं। गोपियाँ अपने आप को किसके समान मानती है? हारिल पक्षी के समान मानती है, जिसने कृष्ण प्रेम रूपी लकड़ी को मजबूती से पकड़ रखा है। वे मन, वचन और कर्म से कृष्ण को अपने मन में धारण किए हुए हैं। यानी गोपियों ने अपने मन से, अपने वचन से और अपने कर्म से श्री कृष्ण को धारण कर लिया है। वे कृष्ण प्रेम में दीवानी होकर दिन रात सोते जागते सिर्फ कृष्ण के नाम को ही रटती रहती हैं। वे कृष्ण से दूर ले जाने वाले योग संदेश को सुनते ही व्यथित उठ जात उठती है, क्योंकि ये योग संदेश उन्हें श्री कृष्ण से दूर ले जाएगा। प्रश्न नंबर सात, देखिए प्रश्न नंबर सात है, गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात कही? देखिए गोपियों ने उद्धव से कहा कि वे अपने योग की शिक्षा ऐसे लोगों को दे जिनका मन जो है वो स्थिर नहीं है, यानी जिनका चंचल मन है, जिनका मन भटकता रहता है, अर्थात जिनके मन में भटकाव है, दुविधा है और प्रेम की एक निष्ठा नहीं है, उनके लिए योग शिक्षा हितकारी है। प्रश्न नंबर आठ, प्रस्तुत पदों के आधार पर गोपियों का योग साधना के प्रति दृष्टिकोण को आप स्पष्ट कीजिए। तो देखिए यहाँ पे प्रस्तुत जो पद दिए हैं चारों, उनके आधार पर कहा जा सकता है कि कृष्ण प्रेम में पगी गोपियाँ योग साधना को नीरस, व्यर्थ और अवांछित मानती हैं। उनका मानना है कि योग साधना के बल पर कृष्ण अथवा ईश्वर को नहीं पाया जा सकता। योग साधना तो कड़ी ककड़ी के समान है। योग साधना को किसके समान बताया है? योग साधना को कड़ी ककड़ी के समान बताया है। योग साधना को सुनते ही उनकी विरह ज्वाला और भी भड़क जाती है, विरह ज्वाला और भी भड़क जाती है। इसलिए वे कहते हैं कि हम कृष्ण की बुद्धि का बड़प्पन ही मानती है कि उन्होंने हमारे लिए योग संदेश भेजकर अपनी समझदारी दिखाई। इतना ही नहीं, वे कृष्ण पर आरोप लगाते हुए कहते हैं कि योग साधना के क्रम में ही कि हरि है राजनीति पढ़ी आई, कि लगता है हमारे जो श्री कृष्ण है वो कोई राजनीति पढ़ाए हैं, वो चतुर तो पहले ही थे, अब राजनीति पढ़कर वो और भी चतुर हो गए हैं। प्रश्न नंबर नौ, गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए? जी हाँ, राजधर्म क्या होना चाहिए? गोपियों के अनुसार राजा का धर्म होना चाहिए कि अपनी प्रजा को अन्याय से बचाए और उन्हें सताए जाने से रोके और दुख वेदना से उनकी रक्षा करे। तो श्री कृष्ण की ये आ, उनका धर्म है, उनका कर्तव्य है कि वो हमारे दुख को दूर करे। प्रश्न नंबर दस, गोपियों को कृष्ण में ऐसे कौन कौन से परिवर्तन दिखाई दिए जिनके कारण अपना मन वापस पा लेने की बात कहती हैं? देखिए, गोपियों को अनुभूति हुई कि कृष्ण मथुरा जाने के बाद बदल गए हैं, वे हमसे प्रेम नहीं करते हैं, इसलिए उन्होंने न अब तक कोई प्रेम संदेश भेजा है और न ही अब तक हमसे मिलने यानी गोपियों से मिलने आए हैं। इसके साथ ही उन्हें यह भी लगा कि वे मथुरा में जाकर अब राजा बन गए हैं और अपनी राजनीतिक चालें चलने लगे हैं, जिसके कारण छल कपट से वे भर गए हैं। पूरित होने का मतलब है उनके मन में अब छल कपट भरा है, इसलिए उन्होंने हमें बुलावे के डालने की जगह योग संदेश भेज दिया, हमें नहीं बुलाया। इन परिवर्तनों को देखते हुए गोपियों को लगा कि अब कृष्ण प्रेम में डूबा हुआ अपना मन वापस ले लेना चाहिए। प्रश्न नंबर ग्यारह, गोपियों ने अपने वाक चातुर्य के आधार पर ज्ञानी उद्धव को परास्त कर दिया। उनके वाक चातुर्य की विशेषताएँ बतानी है। यह आपका है प्रश्न नंबर ग्यारह। अब इसके उत्तर की बात कर लेते हैं। देखिए, गोपियाँ वाक चातुर्य में प्रवीण हैं, वे बातें बनाने में किसी को भी पछाड़ देती है, इसलिए उद्धव उनकी बातों को सुनकर ठगे से रह जाते हैं, क्योंकि उद्धव के पास उनके जो प्रश्न है उनका उत्तर नहीं होता। इसका प्रमुख कारण यह है कि उनके हृदय में श्री कृष्ण के प्रति प्रेम, प्रेमनिष्ठा, आत्मीयता, भावुकता एवं सहजता का भाव व्याप्त है। वे अपनी तर्कशीलता और प्रगल्भता से उद्धव की बोलती बंद कर देती हैं और सच्ची प्रेम में इतनी शक्ति होती है, सच्चे प्रेम में इतनी शक्ति होती है कि बड़े से बड़े ज्ञानी उनके सामने घुटने टेक देते हैं। ऐसा ही उद्धव जी के साथ भी हुआ। प्रश्न नंबर बारह, संकलित पदों में को ध्यान में रखते हुए सूर के भ्रमर गीत की मुख्य विशेषताएँ बताइए। देखिए, सूर सागर के भ्रमर गीत से ये पद लिए गए हैं, तो भ्रमर गीत की मुख्य विशेषता क्या है? तो भ्रमर गीत की मुख्य विशेषताएँ इस प्रकार से है। नंबर फर्स्ट, संकलित पदों में गोपियों का पावन कृष्ण प्रेम प्रकट हुआ है। उन्होंने अपने कृष्ण प्रेम को हारिल पक्षी के पंजों में थमी हुई लकड़ी के समान बताया है। दूसरा, कृष्ण प्रेम में पगी गोपियां वाक चतुरता से पूरित हैं, वे चुपचाप आँसू बहाने वाली नहीं हैं, बल्कि अपने भोले निश्चल तर्कों से उद्धव जैसे गुणी को परास्त करने की क्षमता रखती हैं। प्रश्न नंबर पॉइंट नंबर तीन, भ्रमर गीत में गोपियों के व्यंग्य, कटाक्ष, उलाना, निराशा, प्रार्थना, गुहार आदि अनेकानेक अनुभव तीखे तेवरों के साथ प्रकट हुए हैं। इसमें योग और प्रेम मार्ग का शालीन द्वंद्व दिखाया गया है और प्रेम के सामने योग साधना को तुच्छ दिखलाया गया है। भ्रमर गीत की भाषा साहित्यिक ब्रज भाषा है। ये पूछा जा सकता है आपसे कि भ्रमर गीत की भाषा कैसी है, ब्रज भाषा है। इसमें वियोग, श्रृंगार रस और अलंकारों का सहज प्रयोग हुआ है। संकलित पदों में गोपियों ने उद्धव के समक्ष बड़ी सहजता के साथ अपना उलाना दिया है। यह आपका था प्रश्न नंबर बारह। और अब बात कर लेते हैं आपके दो तीन प्रश्न जो अंतिम रह गए हैं। प्रश्न नंबर तेरह, गोपियों ने उद्धव के सामने तरह तरह के तर्क दिए हैं, आप अपनी कल्पना से और भी तर्क दीजिए। तो देखिए, गोपियों ने तर्क क्या दिए हैं? कृष्ण का अब हमारे प्रति प्रेम नहीं रहा, अब तो वे कुब्जा और बांसुरी के वश में हो गए हैं। दूसरा, कृष्ण की मनोवृत्ति भोरे जैसी हो गई है, जहाँ रस देखा वहीं चले गए और उसी के होकर रह गए, उनका प्रेम हमारी तरफ एकनिष्ठ नहीं है।
उद्धव, शायद तुमने उन पर प्रेम के स्थान पर अपने ज्ञान का प्रभाव डाल दिया, तभी उन्होंने योग संदेश हमारे पास भेजा है। कृष्ण प्रेम में डूबी हम गोपियों द्वारा निर्गुण ब्रह्मा की उपासना करना असंभव है। उद्धव, तुम ही बताओ, जिसकी जुबान पर प्रेम रूपी मीठी खांड का स्वाद चढ़ गया हो, वह योग रूपी कड़वी निम्बोरी को कैसे और क्यों खाएगा? और अंतिम है, हे उद्धव, तुम ही सोचो, योग साधना कठिन है, हम कोमल तन वा मन वाली गोपियां इसे कैसे कर पाएंगी? तो इस प्रकार गोपियों ने उद्धव के सामने तरह तरह के तर्क दिए। प्रश्न नंबर चौदह, उद्धव ज्ञानी थे, नीति की बातें जानते थे, गोपियों के पास ऐसी कौन सी शक्ति थी जो उन्हें वाक चातुर्य में मुखरित हो उठी? देखिए, उद्धव ज्ञानी और नीतिज्ञ थे, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। उद्धव बहुत ही ज्ञानी और नीतिज्ञ थे, इसी कारण वे नीति और ज्ञान की बातें करके गोपियों के मन को कृष्ण प्रेम से हटाकर निर्गुण ब्रह्मा की भक्ति की ओर ले जाना चाहते थे। लेकिन गोपियाँ लेकिन गोपियों वे गोपियों के वाक चातुर्य के सामने खड़े नहीं रह सके और हार गए, क्योंकि गोपियों के पास निश्चल एकनिष्ठ कृष्ण प्रेम की शक्ति थी जो उनके वाक चातुर्य से मुखरित हो उठी थी। प्रश्न नंबर पंद्रह, गोपियों ने यह क्यों कहा कि हरि अब राजनीति पढ़ आए हैं, यानी श्री कृष्ण अब राजनीति को पढ़ाए हैं? क्या आपको गोपियों के इस कथन का विस्तार समकालीन राजनीति में नजर आता है? स्पष्ट कीजिए। देखिए, गोपियों ने ऐसा इसलिए कहा कि गोपियां कृष्ण के आने की बहुत समय से प्रतीक्षा कर रही थी और उन्हें यह आशा थी कि कृष्ण उनके पास वापस आएंगे या फिर अपना प्रेम संदेश भेजेंगे। लेकिन उन्होंने इन दोनों सोचों की जगह अपने से दूर ले जाने वाले योग साधना का संदेश उद्धव जी के साथ भेज दिया। इस बात में गोपियों को चालाकी नजर आई, तभी उन्होंने कहा कि हमारे जो श्री कृष्ण हैं, हरि हैं, हरि यानी श्री कृष्ण, वो तो राजनीति पढ़ आए हैं। गोपियों के इस कथन में हमें समकालीन राजनीति नजर आती है, इसी का आंसर है ये, क्योंकि आज की राजनीति सिर से पैर तक छल कपट से भरी हुई है। आज के राजनेता केवल अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए बड़े-बड़े वादे करते हैं और कुछ करते नहीं हैं, इसीलिए जनता को उन पर विश्वास नहीं रहा। इतना ही नहीं, वे सीधी और सरल बात कभी नहीं करते, वे हर बात को घुमा फिरा कर कहते हैं और कटु बातें दूसरों के माध्यम से कहलवाते हैं, जैसा कि कृष्ण ने किया। स्वयं तो गोपियों के लिए सीधे सच्चे बने रहे और योग का संदेश उन्होंने उद्धव जी के माध्यम से भिजवा दिया। इसी के साथ आपका पहला चैप्टर पार्ट फर्स्ट सूरदास के अभ्यास प्रश्न कंप्लीट हो गए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.